नमस्कार दोस्तो दोस्तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सेयर लेके आया हूं जो कि आने वाले समय में आपको बहुत अच्छा फाइदा देने वाला होगा जी यहां दोस्तो वह सेयर है अमबुजा सीमे सीमेंट्स लिम्टेट का सियर दस फरवरी को 306.50 सुपर पर बंद हुआ है दोस्तों अगर आप लोग चाहें तो अभी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं फोजीशन बना सकते हैं दोस्तों अमबुजा सीमेंट्स लिम्टेट की बात की जाए तो यह बिल्डिंग मटेरिय है और इसमें नंबर ऑफ एंप्लोई की बात की जाए तो 4000 से ज्यादा एंप्लोई इसमें काम करते हैं और दोस्तों अभी यह अडानी ग्रूप की कंपनी बन चुकी है अडानी ने इसको टेकोवर किया हुआ है तो यह पूरी तरीके से कहा जा सकता है कि अडानी ग्रूप क तो अभी फरवरी चल रहा है तो यानि कि तीन मेहने पहले ही इसका जो हाई था वह पांस तो चौंसट दिसमलों 65 रुपय का था जैसा कि हिंडन बर्ग की जो रिपोर्ट है अमेरिकन रिशर्च कंपनी है उसने जो खुला से किये कि अडानी गुरूप किस तरीके से विदेशी कंपनियों में पैसा लगाता है फिर वो कंपनियां खडीती है तो इसका प्राइज उपर जा रहा है अब यह सच है जूट इसका उस कारण से जो आरूप लगाए हो गए हैं उस कारण से इसके शेयर प्राइज नीचे आ गया है नहीं तो यह अभी 500 की उपर ही आ सच्छा निकलता है कौन जूट निकलता है लेकिन इस कारण से शेयर प्राइज में प्रेसर आ गया है और लोग घवरा कर निकल रहे हैं इसी कारण से इसका प्राइज अभी अब तीन सो साध्य दिमला पचार सपय चल रहा है और जैसा कि अभी इसका जो रेल्ट आया था यानि की जो क्वार्टर ली रेल्ट आया था उसमें भी कंपनी को यानि प्रॉफिट हुआ है तीन सो नहत्तर करोड का प्रॉफिट हुआ था अभी ऑपिसली बार दो सबावन करोड का था तो प्रॉफिट में भी जंप मारा इसने और रविन्यू के बात की जाए तो 4128 करोड का रविन्यू था और पिछले बुकाबले इसका 3144 करोड का रविन्यू था तो वो भी इसका अच्छा खासा रविन्यू आया है तो अभी यहां पे जो सेवी ने एसम लि है अभी तो यहां से इसका स्टॉक प्राइब उपर जा सकता है जैसा कि डिलेवरी जवाइज की बात की जाए कि डिलेवरी जवाइज अगर इसको चेक किया जाए तो इसमें 10 फरवरी को 38.9 पिस्वत की डिलेवरी हुई है और शेर्स होल्डिंग पैटर्ण को अगर इसको गवर्मेंटाब सिंगापुल्ड की इसमर्स एलेवरी तो और इसम्हाइज फिगाए हुए है और फॉरन जो प्रमोटर ग्रूप है उसमें होल्डर इंड इन्वेस्टमेंट के पास तो अभी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं अब दोस्तों अमजा सीमेंट के सेर को कैस्ट में बाई कीजिए इसके सेर की जो डिलिवरी है वह अपने डिमेट अकाउंट में ले लिजिए और दोस्तों आप इसको अगले एक से दो सालों में यह फ्रॉप पांस तो एक क्यावन रुपय तक जाता हुआ नजर आ सकता है और अगर आप इसको मीडियम टर्म बोल कर लेते हैं यानि की चार से पांस साल के लिए अगर आप इसको होल कर लेते हैं तो इसका सेर प्राइज शेसुर रुपय से लेके नौसर रुपय तक जाता हुआ नजर आ सकता है लॉंग टर्म की बात की जाए आट से 10 साल अगर आप इसको होल कर लेते हैं तो फिर इसका स्ब्राइज यह जानर रुपय से लेकि 15 रुपय तक जाता हुआ नजर आ सकता है तो दोश्तों आप लोग चाहें तो जिस तरीके का भी इंवेस्टमेंट करना चाहें वैसा आप लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं पोजीशन बना सकते हैं इसने जो हाई लगाया हुए पर्टीश नॉमबर 2020 तो पांसे चॉश्टे दिसम्लों पैंसेट प्रपया का अभी यहां पे काफी सचते रेट प सकता है अगर आप ट्रेडिंग के लिए सोच रहे हैं इसको करने का तो अभी यह 360 रुपए के उपर बंद हुआ है तो यहां से यह बहुत ही जल्द 370 रुपए पहुंच सकता है नेफ्स्ट वीक में 370 रुपए तक यह जा सकता है बहुत ही जल्द तो आप लोग चाहें त सकते हैं और अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं दोस्तों अगर आप लोग ने अभी तक मेरा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी लोग अभी मेरा यूटूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं बहुत जल्द एक नए शेयर का वीडियो